कैसे हूँ आप सभी लोग आप सभी लोग आप सभी लोग काफी अच्छी होंगे कैसे हम लोग इसकाफ से अपने फेस को अच्छी से कवर कर सकते हैं क्योंकि आप लोग को पता है गल्स लंबा दूपटा भी कैरी करती हैं और इसकाफ भी करती हैं बट जेंट जो होते हैं उनको थोड़ी से दिक्कत हो जाती है वह लंबा दूपटा कैरी तो नहीं कर सकते हैं बट वो सोट इसकाफ यूज कर सकते हैं जो कि मार्केट में अवैलिबल होई जाते हैं अज मैं आप लोग को तीन आशान से ट्रिक बताने वाले हो कि कैसे आप लोग इसकाफ से अपने फेस को अच्छे से कवर कर सकते हैं तो चलिए जादा बाते नहीं करती हूं आपके साथ और आप को दिखाती हूं कैसे आप लोग अपने फेस को इसकाफ से कवर कर सकते हैं तो आईए देखिए तो गाइस यहां पर मैंने यह अपना स्काफ लिया वह ज्यादा लंबन ही है चोटा ही है और अभी मुझे इसे ट्राइंगल शेफ देना है तो आपने इसको यू पकड़के औ आप लोग देख सकते हैं यह ट्राइंगल शेफ में हो चुका है और अभी हमने क्या करना है इसके अच्छे से अपने फेस पे लगाना है और इसी फर्स ट्रिक आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं बहुत ही एजी है इसे ट्राइंगल शेफ देना है और अपने फेस पे लग यूँ करके यहां पर इसे टक कर लेना है अच्छे से दिखे गांट लगा देने हैं थोर टाइट गांट करनी है आप लोगोने जैसे मैंने बोला आपको लूज नहीं करना लूज करेंगे आप लोग तो यह आपको जो स्काप है वो खुल जाएगा और अभी जो यह वाला इस कि अध्यान आप लोग दूसरा तरीका यह भी बहुत तरीका है इसे भी आप लोग अपने फेस को अच्य से कवर कर सकते हैं तो आप लोगोंने अपने काप लेना है और जो इसकाप का मैं उस पकड़ के और यह बीच से मतलब किस कावर आपने लोग नहीं पकड़ने कि तो गाठ आप लोग के लग चुकी है तो गाठ यहाँ पे लग चुकी है और जो बाकी इसका बचा हुआ पोशन है इससे हमने पीछे से लेके जाना है कुछ इस तरीके से और जैसे आप लोग पलू रखते नो साड़ी का पलू, उस तरीके से आफ लोगों ये रखना है, ये देखे इस तरीके से रखना है, और अपने हेड़ पे से हलकाजा टाइट करके, और पीछे इस पे एक नोट बना लेना है, तो देख़े, ये हमारा आगे से अच्छे से कबर हो चुका है और ये पीछे से तरीकों से आप लोग स्काफ से अपने पेस को अच्छे से कवर कर सकते हैं आप लोगों को ये तीनों तरीके बहुत अच्छे लगे होंगे अगर आप लोग भी अपने पेस को स्काफ से कवर करना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा तो चलिए मिलती हूँ गाईज आप लोगों को अपने एक और नए वीडियो के साथ और हाँ अगर आप लोगे की कोई रिक्वेस्ट या आप लोगे कोई सजेशन हो मुझे तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं मैं आप लोग की रिक्वेस्ट को जरूर पूरा करूंगे तो चलिए अभी ज्यादा बात नहीं करती हूँ और आप लोगों से विदा लेती हूँ और मिलती हूँ आपको अपने एक और नए वीडियो के साथ तब तक लिए बाबाई